मेरे प्यारे देशासियों, बात बनारस की हो, शहनाई की हो, उस्ताद बिस्मिल्ला खान जी की हो, तो स्वाभाविक है कि मेरा ध्यान उस तरब जाएगा ही, कुछ दिन पहले उस्ताद बिस्मिल्ला खान युवाब पुरसकार दिये गए, ये पुरसकार मुजीक और परफॉर्मिंग आर्ट्स के ख्षेत्र में उभर रहे, प्रतिभाशाली कलाकारों को दिये जाते हैं, ये कला और संगित जगत की लोगप्रियता बढ़ाने के साथ ही, इसकी समरुद्धी में अपना योगदान देर हैं, इन में बेकलाकार भी शामिल है, जिन्होंने उन इंस्टूमेंट्स में नई जान फुकी हैं, जिनकी पॉप्लेरिटी समय के साथ कम होती जा रही थी, अब आप सभी इस ट्यून को ध्यान से सुनिये, क्या आप जानते हैं, एक कौन सा इंस्टूमेंट है, संभव है, आपको पता न भी हो, इस बाद्य यंत्र का नाम सूर सिंगार है, और इस धून को तयार किया है, जॉइदिप मुखर जी ने, जॉइदिप जी उस्ताद बिस्मिल्ला खान पुरसकार से सम्मानित लिवाओं में शामिल है, इस इंस्टूमेंट की दूनों को सुनना, पिछले पचास और साट के दसक से ही दुल्लब हो चुका था, लेकिन जॉइदिप सूर सिंगार को फिर से पॉपलर बनाने में जी जान से जूटे हैं, उसी प्रकार बहन उपलपू नागमणी जी का प्रयास भी बहुती प्रेरक है, जिने मेंडोलीन में कारनाटिक इंस्टूमेंटल के लिए ये पुरसकार दिया रहा है, वहीं संगरामसी सुहास बंडारे जी को वारकरी किर्तन के लिए ये पुरसकार मिला है,